नमस्कार दोस्तों, Bhairav agriculture classes Gangapur city के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आप सभी को पता है कि जो cuet है उसके बायोलॉजी और केमिस्ट्री का जो पेपर है वो आपका हो चुका है और अभी आपका आ, जो agriculture का पेपर है वो आपका 21 तारीख को होने वाला है। तो दोस्तों इससे पिछली बार जो हमने वीडियो बनाई थी वो आपके अति महत्वपूर्ण टॉपिक और वो आपका था पोषक तत्व, और आज हम दूसरा महत्वपूर्ण टॉपिक जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है वो हम आपके लिए लेकर आए हैं उर्वरक। और उर्वरक से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपकी जेट या फिर आपकी जो cuet एग्जाम है उसकी दृष्टि से महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, उसके करीब हम 25 क्वेश्चनों की सीरीज हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो दोस्तों एक एक करके हम सभी क्वेश्चनों के बारे में देखते हैं कि उनका आंसर क्या जाने वाला है, किस तरह के क्वेश्चन आपकी एग्जाम में, चाहे वो cuet हो चाहे आपकी जेट की एग्जाम हो, उसकी दृष्टि से आपके महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके एग्जाम में आपको देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों सबसे जो पहला क्वेश्चन है वो है दोस्तों <clears throat> कि निम्न में से किस उर्वरक में फास्फोरस की सर्वाधिक मात्रा होती है। दोस्तों यहां पर पूछा जा रहा है कि इन उर्वरकों में से किस में फास्फोरस की मात्रा सर्वाधिक होती है। यहां पर दोस्तों अगर अपन बात करेंगे ये सभी के सभी फॉस्फेटिक उर्वरक है और इन फॉस्फेटिक उर्वरकों में अपन देखते चलेंगे कि किसमें फास्फोरस की मात्रा ज्यादा है। दोस्तों अपन बात करें एसएसपी की, सिंगल सुपर फॉस्फेट की, तो इसकी में फास्फोरस की मात्रा 16%। बात करें दोस्तों डीएपी की, तो इसमें मात्रा होती है पी टू फाइव की आपकी छियालीस प्रतिशत। और अगर बात करें टीएसपी की, ट्राई सुपर फॉस्फेट, तो इसकी मात्रा होती है यहां पर फास्फोरस की 40 से बयालीस प्रतिशत। और अगर बात करें दोस्तों रॉक फॉस्फेट की, तो इसकी मात्रा होती है दोस्तों 20 से 40 प्रतिशत। तो यहां पर दोस्तों अगर देखा जाए कि इन, इन उर्वरकों में फास्फोरस की मात्रा किसमें ज्यादा है, तो दोस्तों यहां पर आपको देखने को मिल रहा है कि जो डाई अमोनियम फॉस्फेट है, डीएपी जो उर्वरक है, इसमें फास्फोरस की मात्रा इन उर्वरकों में सर्वाधिक है और वो कितनी है, छियालीस प्रतिशत। दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि इसमें जो नाइट्रोजन की मात्रा भी होती है वो दोस्तों होती है अठारह प्रतिशत। तो इसमें जो सही आंसर है दोस्तों वो है आपका डीएपी, बी वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है और अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। किस, कई बार इस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं, या तो डायरेक्ट आपसे इसको <clears throat> एक बार देखते हैं अपन कि 100 किलोग्राम यूरिया द्वारा मृदा में छोड़े गए अम्लीय प्रभाव को उदासीन करने हेतु कितने कैल्शियम कार्बोनेट या कितने चूना पत्थर की आवश्यकता होगी। पहली बात तो इसको अगर मैं बताऊं तो इसको बोला जाता है उर्वरकों का अम्लीय तुल्यांक। कि भाई जिस पहली बात तो अगर बात करें यूरिया की, तो यूरिया एक आपका कैसी प्रकृति का उर्वरक है, अम्लीय प्रकृति का उर्वरक है। अगर आप इसको खेत में डालोगे, मिट्टी में डालोगे, तो सीधी सी बात है आपकी जो मृदा है उस पर ये यूरिया कैसा प्रभाव छोड़ेगा, अम्लीय प्रभाव छोड़ेगा। तो ये वहां पर क्या पैदा करेगा, अम्लता पैदा करेगा। और उस अम्लता को उदासीन करने के लिए आपको कितने कैल्शियम कार्बोनेट की जरूरत पड़ती है, उसे उस उर्वरक का अम्लीय तुल्यांक कहा जाता है। तो कहीं ना कहीं इसका मतलब यही है कि आपसे सीधे रूप में अगर पूछा जाए कि यूरिया का अम्लीय तुल्यांक क्या होता है, या इस तरीके से पूछा जाए कि 100 किलोग्राम यूरिया द्वारा मृदा में छोड़े गए अम्लीय प्रभाव को उदासीन करने हेतु कितने कैल्शियम कार्बोनेट की आवश्यकता होगी, तो उसका मतलब वही है दोस्तों, ध्यान रखना, यूरिया का अम्लीय तुल्यांक का मान 80 से चौरासी होता है। तो दोस्तों ध्यान रखना 80 से चौरासी यूरिया का क्या है, अम्लीय तुल्यांक है। अगर दोस्तों बात करें सतहत्तर, तो ये आपका डाई अमोनियम फॉस्फेट, ये भी आपका अम्लीय प्रकृति का उर्वरक है। इसकी जो है अम्लीय तुल्यांक का मान होता है वो दोस्तों होता है सतहत्तर। उसके बाद में दोस्तों बात करें अमोनियम सल्फेट, ये भी आपका अम्लीय प्रकृति का उर्वरक है। उसका जो अम्लीय तुल्यांक का मान होता है वो दोस्तों आपका होता है 110। और दोस्तों बात करें एनहाइड्रस अमोनिया, जो सर्वाधिक अम्लीय उर्वरक है, उसकी जो अम्लीय तुल्यांक का मान होता है वो दोस्तों होता है 148। अगर बात करें यहां पर यूरिया की पूछा गया है तो यूरिया का जो अम्लीय तुल्यांक है वो है दोस्तों आपका 80। उसके बाद में दोस्तों अगला जो क्वेश्चन है वो है कि कौन सा कथन असत्य है। दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन आपको होने वाले सीयूईटी के agriculture के जो एग्जाम है उसमें आपको काफी ज्यादा देखने को मिल सकते हैं। और यहां पर देखते हैं अपन इसमें से आपको गलत कथन को छांटना है, असत्य कथन को छांटना है। तो दोस्तों देखते हैं सबसे पहला जो कथन है वो कौन सा है कि यूरिया अकार्बनिक प्रकृति का उर्वरक है। तो दोस्तों ध्यान रखना इस तरह का क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन सा कार्बनिक प्रकृति का उर्वरक है। तो दोस्तों ध्यान रखना यूरिया एक कैसी प्रकृति का उर्वरक है, कार्बनिक प्रकृति का उर्वरक है, इसमें कार्बन तत्व भी पाया जाता है। उसके बाद में दो, दोस्तों दूसरा जो कथन है कि भारत का पहला रासायनिक उर्वरक कौन सा है, एसएसपी है, सिंगल सुपर फॉस्फेट है। ये भी कथन क्या है आपका, सत्य है। दोस्तों तीसरा जो कथन है वो है कि उर्वरकों में उपस्थित पोषक तत्वों की उपलब्धता पौधों को देरी से होती है। दोस्तों ये कथन क्या है, बिल्कुल असत्य कथन है, गलत कथन है। उसके बाद में दोस्तों अगला है कि उर्वरकों को कारखानों में तैयार किया जाता है, ये भी कथन क्या है, बिल्कुल सही है। और दोस्तों आपको पता है कि इस क्वेश्चन में आपसे पूछा क्या जा रहा है, आपको गलत कथन को छांटना है, असत्य कथन को छांटना है कि इसमें दिया गया है कि उर्वरकों में उपस्थित पोषक तत्वों की उपलब्धता पौधों को देरी से होती है, कथन बिल्कुल गलत है, क्योंकि जब उर्वरकों की परिभाषा आप पढ़ते हो तो ऐसे <clears throat> अकार्बनिक रासायनिक पदार्थ जो कारखानों में तैयार किए जाते हैं और उनमें पादपों के पोषक तत्वों की मात्रा अधिक होती है और उनकी जो मात्रा है वो पौधों को क्या हो जाती है, शीघ्र उपलब्ध हो जाती है, देरी से उपलब्ध नहीं होती है। इसलिए ये कथन क्या होगा, असत्य, और आपको असत्य को ही छांटना है। तो इसमें जो सही आंसर है वो दोस्तों होगा आपका सी वाला।
उसके बाद में दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि असंगत को छांटना है, मतलब इनमें से कौन सा मैच नहीं करता है उसको आपको क्या करना है, छांटना है दोस्तों। तो यहाँ पर देखो सबसे पहले एक तरफ आपका उर्वरक दे रखा है और एक तरफ आपका दे रखा है उसकी उपयोग दक्षता। तो यहाँ पर दोस्तों बात करेंगे कि यहाँ पर अगर बात करें नाइट्रोजन युक्त उर्वरकों की, यहाँ पर सामने दे रखा है 35 से 40 प्रतिशत, पोटाश युक्त उर्वरकों की यहाँ पर दे रखा है 70 से 75 प्रतिशत, फास्फोरिक युक्त उर्वरकों की यहाँ पर दे रखा है 20 से 30 प्रतिशत। दोस्तों आपको मैं बता देता हूं कि ये जितने भी जो उपयोग दक्षता फर्टिलाइजर यूज एफिशिएंसी इनके सामने दे रखी है, नाइट्रोजन वाले, पोटाश वाले, फास्फोरस वाले, इनकी सबकी उपयोग दक्षता बिल्कुल सही है और आपका जो लास्ट वाला ऑप्शन है सभी सही है, ये आपका क्या होगा, सही होगा। यहां से आपसे इस तरह से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि नाइट्रोजन युक्त उर्वरकों की उपयोग दक्षता कितनी होती है, तो दोस्तों ध्यान रखना 35 से 40 प्रतिशत होती है। पोटाश युक्त उर्वरकों की उपयोग दक्षता सर्वाधिक होती है और वो दोस्तों होती है 70 से 75 प्रतिशत। और बात करेंगे फॉस्फेटिक युक्त उर्वरकों की, इनकी उपयोग दक्षता लगभग कितनी होती है, सबसे कम, और वो होती है आपकी 20 से 30 प्रतिशत। दोस्तों आपको बताना चाहूंगा कि नाइट्रोजन वाले जितने भी उर्वरक होते हैं उनका निक्षालन के द्वारा, विनाइट्रीकरण के द्वारा, वोलेटिलाइजेशन, इन क्रियाओं के द्वारा उसका ह्रास हो जाता है। इसलिए उसका जो उपयोग दक्षता है, जितना आप यूरिया दोगे उसका लगभग 35 से 40 प्रतिशत ही नाइट्रोजन को पौधे क्या कर पाते हैं, उपयोग कर पाते हैं। तो दोस्तों ये पूरे के पूरे बिल्कुल सही है और आपका जो ऑप्शन है वो डी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। उसके बाद में दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा उच्च विश्लेषक उर्वरक नहीं है। दोस्तों यहां पर आपको दे रखा है कि उच्च विश्लेषक उर्वरक कौन सा नहीं है। तो सबसे पहले आपको यह क्लियर करना होगा कि उच्च विश्लेषक और निम्न विश्लेषक उर्वरकों में अंतर क्या है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, उच्च विश्लेषक उर्वरक तो ऐसे उर्वरक होते हैं जिसमें प्राथमिक पोषक तत्वों की मात्रा 25 प्रतिशत से ज्यादा होती है, और निम्न विश्लेषक उर्वरक ऐसे उर्वरक होते हैं जिसमें प्राथमिक पोषक तत्वों की मात्रा 25 प्रतिशत से क्या होती है, कम होती है। तो यहां पर यह अंतर है उच्च विश्लेषक और निम्न विश्लेषक में। अगर अपन बात करेंगे कि प्राथमिक पोषक तत्व कौन-कौन से होते हैं, तो ये आपको पिछली बार भी जो आपका पिछली क्लास हुई थी जिसमें पोषक तत्व से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उनके बारे में आपको बताया था, वर्गीकरण क्या है क्या नहीं है, सब चीजें आपको बताई थी। तो प्राथमिक पोषक तत्व आपके कौन-कौन से हैं, एनपीके। तो ऐसे उच्च विश्लेषक उर्वरक होंगे जिनमें से एनपीके में से किसी एक की मात्रा 25 प्रतिशत से अधिक है। ऐसे निम्न विश्लेषक होंगे जिनमें इनकी मात्रा 25 प्रतिशत से कम है। तो यहां पर बात करेंगे कि उच्च विश्लेषक उर्वरक कौन सा है और कौन सा नहीं है। तो इधर देखो दोस्तों, यहां पर अपन बात करेंगे म्यूरेट ऑफ पोटास की।
जिसको शॉर्ट में एमओपी और इसका रासायनिक नाम होता है पोटेशियम क्लोराइड, जिसको अपन सूत्र होता है केसीएल। इसकी बात करेंगे तो इसमें पोटास की मात्रा 60 प्रतिशत होती है। अगर बात करेंगे यूरिया की तो इसमें 46 प्रतिशत नाइट्रोजन पाई जाती है। अगर बात करेंगे डीएपी की तो इसमें 46 प्रतिशत पी टू ओ फाइव के साथ साथ में 18 प्रतिशत क्या भी पाई जाती है, नाइट्रोजन पाई जाती है। और अगर सोडियम नाइट्रेट की बात करेंगे तो इसमें 16 प्रतिशत क्या पाई जाती है, नाइट्रोजन पाई जाती है। तो यहाँ पर प्राथमिक पोषक तत्वों की बात करेंगे तो इसमें 25 प्रतिशत से अधिक है, इसमें भी 25 प्रतिशत से अधिक है, इसमें भी फास्फोरस 25 प्रतिशत से अधिक है। तो इसमें सोडियम नाइट्रेट एक ऐसा उर्वरक है जो आपका उच्च विश्लेषक नहीं होकर कैसा है दोस्तों, निम्न विश्लेषक उर्वरक है। तो यहाँ पर आपको उच्च विश्लेषक को हटाकर निम्न विश्लेषक की तरफ ध्यान देना है। तो आपका सोडियम नाइट्रेट यहाँ पर कैसा उर्वरक हो जाएगा, निम्न विश्लेषक, आपका उच्च विश्लेषक उर्वरक ये नहीं है। तो इसमें जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा सोडियम नाइट्रेट। उसके बाद में दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि पर्णीय छिड़काव हेतु यूरिया की अनुसूचित सांद्रता कितनी होती है। अगर आपको यूरिया को खेत में देना है, फसल में आपको देना है, तो आप मुख्य रूप से या तो खड़ी फसल में इसको छिटकिया विधि द्वारा दे सकते हैं, या फिर आपको खड़ी फसल में अगर देना है तो आप इसका घोल बना के, आप इसका विलयन बना के, आप पर्णीय छिड़काव, आप नेटसेक स्प्रे या कोई स्प्रे के द्वारा आप क्या कर सकते हो, इसका पर्णीय छिड़काव कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर यूरिया का पर्णीय छिड़काव करना है और उसके लिए आपको घोल बनाना है तो उसकी सांद्रता दोस्तों यहां पर आपको रखनी पड़ेगी दो से तीन प्रतिशत। कई एग्जामों में ये क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है कि यूरिया का आपको पर्णीय छिड़काव करना है तो घोल कितने प्रतिशत का बनाएंगे। तो दोस्तों यहां पर जो सही आंसर होगा वो होगा दोस्तों दो से तीन प्रतिशत। लेकिन अगर आपको कोई सूक्ष्म पोषक तत्वों का बनाना है और सूक्ष्म पोषक तत्वों को आपको पर्णीय छिड़काव करना है तो उसके लिए आपको 0.5 प्रतिशत सांद्रता का क्या बनाना पड़ेगा, घोल बनाना पड़ेगा और घोल बनाकर आपको पर्णीय छिड़काव करना पड़ेगा। तो दोस्तों यहां पर आपसे पूछा है कि यूरिया के लिए कितना प्रतिशत का घोल बनाया जाता है, तो दोस्तों ध्यान रखना दो से तीन प्रतिशत। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि तंबाकू, आलू, चाय या फिर कॉफी के लिए उपयुक्त पोटासिक उर्वरक कौन सा है। दोस्तों यहां पर इस तरह के क्वेश्चन आते हैं तो आपको यह देखना होगा कि किसान के लिए एक सस्ता उर्वरक और सस्ते के साथ साथ में एक ऐसा उर्वरक कौन सा है जो उस फसल की गुणवत्ता को खराब नहीं करता हो, उसकी फसल की गुणवत्ता को बढ़ाता हो। तो दोस्तों बात करेंगे यहां पर एक उर्वरक ऐसा है पोटेशियम क्लोराइड, जो आपका एक ऐसा उर्वरक है जिनको अपन इन फसलों में डालेंगे तो उनकी गुणवत्ता खराब हो जाएगी, इनकी जो फसल है वो बिल्कुल क्या हो जाएगी, खराब हो जाएगी। इसलिए इन फसलों में कभी भी क्लोराइड युक्त, जिसमें क्लोरीन पाई जाती है, ऐसा उर्वरक अपन नहीं देंगे। तो ये जो आपका बी आंसर है ये तो बिल्कुल क्या है, गलत है, ये तो आपको बिल्कुल आंसर में लगाना ही नहीं है। उसके बाद में दोस्तों अपन बात करेंगे पोटेशियम नाइट्रेट की, तो और एक है आपका के टू एस ओ फोर। तो यहां पर आपका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा के टू एस ओ फोर, जिसको अपन एस ओ पी सल्फेट ऑफ पोटास के नाम से भी जाना जाता है। और इसमें अगर अपन बात करेंगे तो लगभग 48 से बावन प्रतिशत इसमें पोटास पाई जाती है और लगभग 17.5 से 18 प्रतिशत लगभग इसमें सल्फर पाई जाती है। तो जितनी भी तिलहनी फसलें हैं या चाय की फसल है उसके लिए एक महत्वपूर्ण द्वितीयक पोषक तत्व है। तो यहां पर इन फसलों के लिए सबसे अच्छा पोटासिक उर्वरक कौन सा है, तो वो दोस्तों है के टू एस ओ फोर, जिसको अपन सल्फेट ऑफ पोटास भी कहा जाता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि पर्णीय छिड़काव हेतु यूरिया में वायुरेट की अधिकतम सीमा कितनी होती है। अगर आपको यूरिया का पर्णीय छिड़काव करना है और यूरिया के पर्णीय छिड़काव के लिए आपको वायु रेट उसमें ध्यान रखना है, तो ध्यान रखना दोस्तों, अगर आपको वैसे यूरिया देना है तो उसका पर्ण, जो वायु रेट की मात्रा डेढ़ प्रतिशत से एफसीओ fertiliser कंट्रोल जो ऑर्डर है उसके अनुसार एफ इसकी जो वायु रेट की मात्रा डेढ़ प्रतिशत हो सकती है, डेढ़ प्रतिशत से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर अपन बात करेंगे पर्णीय छिड़काव की तो एफसीओ के अनुसार उस पर्णीय छिड़काव के सॉल्यूशन में वायु रेट की मात्रा 0.25 प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए। अगर अपन बात करें वैसे यूरिया में तो वो डेढ़ प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए और पर्णीय छिड़काव हेतु 0.25 प्रतिशत से अधिक वायु रेट उसमें नहीं होना चाहिए। और आपसे यही पूछा है कि पर्णीय छिड़काव हेतु यूरिया में वायु रेट की अधिकतम स्वीकार्य सीमा कितनी होती है, तो डेढ़ प्रतिशत, डेढ़ प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए। उसके बाद में दोस्तों डेढ़ प्रतिशत तो आपके यूरिया में है, लेकिन यहां पर पूछा है दोस्तों ये पर्णीय छिड़काव, तो पर्णीय छिड़काव में आपका जो सही आंसर होगा वो दोस्तों होगा 0.25। यहां पर दोस्तों दो तरह के पैरामीटर आपसे पूछे जा सकते हैं, मैं आपको क्लियर करा देता हूं। एक तो एफसीओ के अनुसार एफसीओ उन्नीस सौ सत्तावन और एक नॉर्मल। अगर आपसे एफसीओ के अनुसार यूरिया में पूछे तो ये डेढ़ प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए, और अगर नॉर्मल पूछे तो दो प्रतिशत तक हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर पर्णीय छिड़काव की बात करें एफसीओ के अनुसार तो ये 0.25 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, और नॉर्मल की बात करें पर्णीय छिड़काव हेतु तो ये 0.50 से क्या नहीं होना चाहिए, ज्यादा वायु रेट नहीं होना चाहिए। इस तरह के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में देखे जा सकते हैं, पूछे जा सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि बानवे किलोग्राम नत्रजन की आपूर्ति हेतु यूरिया की कितनी आवश्यकता होती है। कई बार क्वेश्चन इस तरह के कैलकुलेशन वाले सवाल एग्जाम में आते हैं और समय की देखते हुए और कैलकुलेशन को देखते हुए इन तरह के क्वेश्चनों को स्टूडेंट कर नहीं पाता है और वो इस क्वेश्चन को छोड़ देता है या फिर गलत तुक्के में गलत कर देता है। दोस्तों ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन होते हैं, इसको आपको किस तरीके से करना है आपको तरीका बता देता हूं, बाकी आप कैलकुलेशन के आधार पर करके आप यहां पर इसका आंसर देख सकते हैं। <clears throat> सीधी सी बात है दोस्तों, यहां पर आपको यूरिया की आवश्यक मात्रा आपको यहां पर निकालनी है। तो दोस्तों कैसे निकलेगी, यूरिया की आवश्यक मात्रा का जो फॉर्मूला होता है वो है दोस्तों 100 बटे उसमें कितना पोषक तत्व पाया जाता है। अगर बात करेंगे नाइट्रोजन की तो 46 प्रतिशत, और आपको देना कितना है बानवे किलोग्राम। तो यहाँ पर अगर इसका कैलकुलेशन करेंगे तो इसका जो सही आंसर आएगा दोस्तों वो आएगा 200 किलोग्राम। 200 किलोग्राम इसका क्या होगा, सही आंसर होगा। इस तरीके से इधर देखना एक बार फॉर्मूला, अगर यूरिया की आवश्यक मात्रा या आपको डीएपी की आवश्यक मात्रा अगर आपसे पूछी जाती है तो 100 बटे में उसमें कितना जो है पोषक तत्व पाया जाता है, बल्कि देनी कितनी मात्रा इससे गुणा कर देंगे तो आपको जो उर्वरक है उसकी आवश्यक मात्रा का क्या हो जाएगा, पता लग जाएगा। तो यहाँ पर इसकी जो आवश्यक मात्रा होगी यूरिया की इतने नाइट्रोजन के लिए, तो वो होगी दोस्तों 200 किलोग्राम, इसका सही आंसर होगा। उसके बाद में दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा संयुक्त उर्वरक है। दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि ऐसा कौन सा उर्वरक है जो संयुक्त प्रकार का उर्वरक है। दोस्तों मैं आपको बता दूँ, जो जनरल टर्मिनोलॉजीज आपने पढ़ी थी तो एक उर्वरक आपने पढ़ा था स्ट्रेट और fertiliser, जिसको अपन एकल उर्वरक बोलते हैं। एक आपने पढ़ा था संयुक्त उर्वरक पढ़ा था, जिसको अपन कंपाउंड fertiliser अपन बोलते हैं या फिर कॉम्प्लेक्स fertiliser बोलते हैं। और एक अपन ने पढ़ा था मिश्र उर्वरक, मिश्रित उर्वरक। तो दोस्तों मैं बता देता हूं, ऐसा उर्वरक जिसमें वही प्राथमिक पोषक तत्व की बात होगी और प्राथमिक पोषक तत्व की संख्या अगर एक है, उसमें एक ही प्राथमिक पोषक तत्व पाया जाता है, तो वो आपका एकल उर्वरक होगा। और ऐसे उर्वरक जिनमें प्राथमिक पोषक तत्व की मात्रा एक से ज्यादा है, संख्या एक से ज्यादा है, तो वो आपका संयुक्त या आपका कंपाउंड या आपका कॉम्प्लेक्स उर्वरक होगा। और ऐसे उर्वरक जिनको एक या दो उर्वरकों को मिश्रित करके, भौतिक रूप से मिश्रित करके उर्वरक बनाए जाते हैं, उसे अपन मिश्रित उर्वरक कहा जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर अपन बात करेंगे डीएपी की, तो यहाँ पर 18% इसमें नाइट्रोजन पाई जाती है और लगभग 46% इसमें क्या पाई जाती है, पी टू ओ फाइव पाई जाती है। तो एक ऐसा उर्वरक है जिसमें प्राथमिक पोषक तत्व नाइट्रोजन भी है और आपका फास्फोरस भी है, तो ये आपका संयुक्त उर्वरक है। तो दोस्तों ध्यान रखना, डीएपी एक संयुक्त कंपाउंड fertiliser है, कॉम्प्लेक्स fertiliser है। जबकि अगर अपन बात करेंगे यूरिया की तो इसमें एक ही प्राथमिक पोषक तत्व है और उसकी मात्रा 46%। एमओ की बात करेंगे तो इसमें भी प्राथमिक पोषक तत्व पोटास पाया जाता है और उसकी मात्रा कितनी होती है, 60%। और अमोनियम सल्फेट की बात करेंगे तो इसमें नाइट्रोजन पाया जाता है प्राथमिक पोषक तत्व और वो उसकी मात्रा होती है 20.5%। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर आपका होगा वो होगा डीएपी, डाई अमोनियम फॉस्फेट। उसके बाद में दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि सिंगल सुपर फॉस्फेट में कैल्शियम की मात्रा कितनी होती है। दोस्तों ये एक ऐसा महत्वपूर्ण उर्वरक है जिसमें से आपको फास्फोरस के बारे में, कैल्शियम के बारे में, सल्फर के बारे में, मैग्नीशियम के बारे में पूछा जा सकता है कि इनमें मात्रा कितनी होती है। तो दोस्तों सबसे पहले तो एक ऐसा क्वेश्चन है इसमें से आ सकता है कि ऐसा कौन सा उर्वरक है जिसमें तीनों प्रकार के द्वितीयक या गौण पोषक तत्व पाए जाते हैं। तो द्वितीयक या गौण पोषक तत्व कौन कौन से होते हैं? कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर। तो ये आपका एसएसपी उर्वरक है जिसमें आपका सल्फर भी है, कैल्शियम भी और कुछ मात्रा में आपका क्या भी पाया जाता है, मैग्नीशियम भी पाया जाता है। तो यहां पर आपसे पूछा है दोस्तों, कैल्शियम मैं बता देता हूं, यहां पर फास्फोरस की मात्रा 16%, कैल्शियम की 21, सल्फर की 12% और मैग्नीशियम की मात्रा लगभग कितनी होती है, 0.3% होती है। यहां पर अगर अपन बात करेंगे कैल्शियम की तो यहां पर जो सही आंसर होगा वो दोस्तों होगा 21%। एसएसपी में कैल्शियम की 21% मात्रा पाई जाती है। दोस्तों कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है कि ऐसा कौन सा उर्वरक है जिसको अपन मृदाओं की संरचना को सुधारने के लिए भी काम में लेते हैं। तो दोस्तों ध्यान रखना एसएसपी, क्योंकि एसएसपी में मृदा को सुधारने वाला जो तत्व है वो आपका कौन सा है, कैल्शियम, ये पाया जाता है। उसके बाद में दोस्तों अगला आपका क्वेश्चन है कि अठारह डैश छियालीस डैश जीरो, इसको समझने की कोशिश करना दोस्तों, अठारह डैश छियालीस डैश जीरो किस उर्वरक की ग्रेड है। तो दोस्तों सबसे पहले एक परिभाषा होती है उर्वरक ग्रेड और एक होता है उर्वरक अनुपात। तो यहां पर दोस्तों बात करेंगे उर्वरक ग्रेड क्या होती है कि किसी भी उर्वरक में प्राथमिक पोषक तत्व कौन कौन से होते हैं, एन, पी और के। इन प्राथमिक पोषक तत्व की न्यूनतम प्रतिशतता को ही उस उर्वरक की क्या कहा जाता है, उर्वरक ग्रेड कहा जाता है। तो दोस्तों अपन देखेंगे कि इस उर्वरक में से उर्वरक ग्रेड अठारह छियालीस डैश जीरो किसकी है। तो यहां पर उर्वरक ग्रेड का मतलब क्या है, प्राथमिक पोषक तत्व की प्रतिशत मात्रा। और प्राथमिक पोषक तत्व आपके कौन कौन से हैं, एन, पी और के। तो यहां पर ये उर्वरक ग्रेड क्या दे रखी है, अठारह डैश छियालीस डैश जीरो। तो ऐसा इनमें से कौन सा उर्वरक है जिसमें पोटास तो बिल्कुल जीरो पाया जाता है, फास्फोरस छियालीस प्रतिशत पाया जाता है और नाइट्रोजन अठारह प्रतिशत पाया जाता है। तो दोस्तों आपको पता है कि इनमें से डीएपी जो है उसकी उर्वरक ग्रेड क्या है, अठारह डैश छियालीस डैश जीरो। यहां पर इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है या फिर आपसे पूछा जा सकता है एक परिभाषा के रूप में कि उर्वरकों में प्राथमिक पोषक तत्व की या एनपीके की न्यूनतम प्रतिशत मात्रा को क्या कहा जाता है, तो उसे कहा जाता है उर्वरक की ग्रेड। उसके बाद में दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि धान की जलमग्न जो खेत होते हैं उनमें नाइट्रोजन की क्षति सर्वाधिक किस क्रिया द्वारा होती है। तो दोस्तों ध्यान रखना, अगर धान के खेत में अगर अपन बात करें सर्वाधिक नाइट्रोजन की क्षति कौन सी क्रिया द्वारा होती है, तो, तो वो दोस्तों होती है विनाइट्रीकरण की क्रिया द्वारा, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है डीनाइट्रिफिकेशन। क्या बोला जाता है दोस्तों, डीनाइट्रिफिकेशन। डीनाइट्रिफिकेशन के बारे में आपको बता देता हूं कि नाइट्रेट यूपी जो नाइट्रोजन है वो अगर जलमग्न मृदाओं में धान के खेतों में अपन डालते हैं तो ये सीधे वायुमंडल में N2 के रूप में या N2O के रूप में चली जाती है, विसरित हो जाती है, उसे बोला जाता है विनाइट्रीकरण। तो जलमग्न खेतों में सर्वाधिक नाइट्रोजन की क्षति धान के खेत में वो होती है विनाइट्रीकरण द्वारा। अगर बात करेंगे वोलेटिलाइजेशन, तो जितने भी अमोनिकल उर्वरक है, अधिक तापमान के कारण ये अमोनिया गैस के रूप में ऊपर चले जाते हैं, तो वो आपकी क्रिया कहलाती है वोलेटिलाइजेशन। और भारत में सर्वाधिक नाइट्रोजन की क्षति वोलेटिलाइजेशन वाष्पीकरण की क्रिया के द्वारा ही होती है, जिसको अपन बाष्पन भी बोल सकते हैं। अगर बात करें निक्षालन की, तो नाइट्रेट रूपी जो नाइट्रोजन है वो पानी के साथ में घुलकर नीचे चली जाती है, तो उसे अपन बोलते हैं निक्षालन। अगर बात करें धान के जलमग्न खेतों में सर्वाधिक ह्रास नाइट्रोजन का किस क्रिया द्वारा होता है, तो वहां पर आएगा दोस्तों विनाइट्रीकरण। लेकिन नाइट्रोजन की क्षति सर्वाधिक किस क्रिया द्वारा होती है, तो वहां पर आएगा दोस्तों बाष्पन या वोलेटिलाइजेशन। उसके बाद में दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि हड्डी का चूरा, जिसको बोन मील के नाम से जाना जाता है, और उसमें P2O5 की मतलब फास्फोरस की मात्रा कितनी होती है, तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जो बोन मील हड्डी का चूरा, पशु की हड्डी का चूरा है, उसमें जो फास्फोरस की मात्रा होती है वो दोस्तों होती है 20 से 25 प्रतिशत, और उसमें नाइट्रोजन की मात्रा भी अगर पूछी जाए तो वो दोस्तों होती है 3 से 4 प्रतिशत। अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जामों में पूछे जा सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि आपको P2O5 से P प्रतिशतता में बदलना है तो आप किससे गुणा करेंगे। तो दोस्तों ध्यान रखना, इसको आप गुणा करेंगे, यहां पर मैं आपको क्लियर कर देता हूं कि अगर आपको P2O5 से P प्रतिशतता में बदलना है तो सीधी सी बात है, इसको आपको गुणा करने का पड़ेगा 0.43 से। लेकिन अगर आपको K2O से आपको किसमें करना है, K में करना है, तो यहां पर आपको गुणा करना पड़ेगा 0.83 से। और अगर अपन बात करेंगे P से P2O5 में बदलना है तो यहां पर आपको गुणा करना पड़ेगा 2.29 से। और अगर K से आपको K2O में बदलना है तो यहां पर आपको गुणा करना पड़ेगा 1.20 से। तो यहां पर पूछा है P2O5 से P में बदलने के लिए कितने से गुणा करेंगे, तो 0.43 इसका कैलकुलेशन फैक्टर है, गुणांक है, तो यहां पर सही आंसर आपका होगा 0.43। उसके बाद में दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा जल व अम्ल दोनों में एविले फॉस्फेटिक उर्वरक है। जब अपन ने फॉस्फेटिक उर्वरकों का वर्गीकरण पढ़ा था और फॉस्फेटिक उर्वरकों का वर्गीकरण में अपन ने पढ़ा था जल विलेय फॉस्फेटिक उर्वरक, साइट्रेट विलेय फॉस्फेटिक उर्वरक और एक ऐसे फॉस्फेटिक उर्वरक जो दोनों में क्या होते हैं, अविलेय होते हैं। यहां पर यही पूछा है कि ऐसा कौन सा उर्वरक है जो दोनों में अविलेय होता है, और आपको पता है जो अविलेय फॉस्फेटिक उर्वरक होगा जो पौधों के कोई काम का नहीं है, फसल में उसको काम में नहीं लेंगे, लेकिन उनको और बाकी कामों में, जैसे ध्यान रखना इनमें से जो सही आंसर होगा वो दोस्तों होगा आपका रॉक फॉस्फेट, क्योंकि रॉक फॉस्फेट दोनों में अविलेय फॉस्फेटिक उर्वरक है और इसका प्रयोग अधिक अम्लीय मृदाओं को सुधारने के लिए भी काम में लिया जाता है। आपसे पूछा जाए किस उर्वरक को अधिक अम्लीय मृदाओं को सुधारने के लिए भी काम में लेते हैं, तो दोस्तों काम में लेते हैं अपन रॉक फॉस्फेट। अगर अपन बात करेंगे क्षारीय धातुमल की, जिसको अपन बेसिक स्लग बोलते हैं, तो ये आपका साइट्रेट में विलय होता है, ये भी आपका साइट्रेट में विलय होता है जिसको अपन सिट्रिक अम्ल बोल सकते हैं, और ये आपका जल में क्या होता है, विलय होता है। तो दोस्तों ये आपका ये क्वेश्चन था। उसके बाद में दोस्तों अगला जो आपका क्वेश्चन है, थोड़ी सी इसमें <clears throat> समस्या आ गई है। यहां पर एसएसपी आपका जल में विलय है, यहां पर आपसे पूछे दोनों में अविलेय फॉस्फेटिक उर्वरक कौन सा है, तो वो दोस्तों आपका है रॉक फॉस्फेट। अगर रॉक फॉस्फेट की बात करेंगे तो इसमें पी टू ओ फाइव की मात्रा लगभग 20 से 40% होती है। उसके बाद में दोस्तों अगला जो अपना क्वेश्चन है 17वें नंबर का, और वो अपना क्वेश्चन है कि मृदा में नाइट्रोजन की या नत्रजन की क्षति को कम करने के हेतु नाइट्रोजन की विनाइट्रीकरण क्षति को रोकने के लिए अपन किसका प्रयोग करते हैं। तो दोस्तों ध्यान रखना, अगर आपको मृदा में से नाइट्रोजन की क्षति रोकनी है और वो नाइट्रोजन की कौन सी क्षति रोकनी है, विनाइट्रीकरण वाली क्षति रोकनी है, तो दोस्तों ध्यान रखना इस पे अपन नाइट्रिफिकेशन संदमक जिसको अपन बोलते हैं, जिसमें आपका जो इसमें सही आंसर होगा वो दोस्तों होगा नाइट्रोपायरिन, जिसको अपन एन सर्व के नाम से भी जाना जाता है। ये आपका क्या होगा, सही होगा। अगर आपको निक्षालन ह्रास को रोकना है तो यहां पर आप लेपित और संश्लेषित यौगिक, जैसे लेपित में नीम लेपित, आपका संश्लेषित में सीडीयू जिसको अपन क्रेटोलिडीन डाइयूरिया बोलते हैं, ये अपन काम में ले सकते हैं। दोस्तों ध्यान रखना, विनाइट्रीकरण ह्रास को रोकना है तो आपको जितने भी नाइट्रिफिकेशन इनहिबिटर है, जिनको नाइट्रीकरण संदमक बोलते हैं, प्रतिरोधी बोलते हैं, वो आपका यहाँ पर है एन सर्व, जिसको अपन नाइट्रोपायरिन बोल सकते हैं, काम में ले सकते हैं। लेकिन अगर आपको निक्षालन ह्रास रोकना है तो अपन लेपित या जो संश्लेषित यौगिक है वो अपन काम में ले सकते हैं, जैसे आपका सीडीयू या नीम लेपित। लेकिन यहाँ पर विनाइट्रीकरण ह्रास के लिए नाइट्रोपायरिन या एन सर्व अपन काम में लेते हैं। उसके बाद में दोस्तों 18वें नंबर का क्वेश्चन है कि अमोनियम नाइट्रोजन का ऑक्सीकरण कर नाइट्राइट में परिवर्तित करने वाले या बदलने वाले जीवाणु का नाम क्या है। इधर देखो दोस्तों, अमोनियम नाइट्रोजन, इसका ऑक्सीकरण होता है, पहले किसमें होता है, NO2 माइनस में, फिर इसका ऑक्सीकरण होता है किसमें होता है, NO3 माइनस में। ये आपका क्या है, नाइट्रेट।
ये आपका क्या है, नाइट्राइट। ये संपूर्ण प्रक्रिया आपकी अमोनियम से नाइट्रेट में बदलने की प्रक्रिया आपकी कहलाती है दोस्तों नाइट्रीकरण। और नाइट्रीकरण में अमोनियम नाइट्रोजन से नाइट्राइट में परिवर्तित कर देने वाले जो जीवाणु है उसका नाम है दोस्तों नाइट्रोसोमोनास। तो आपसे पूछा जाए अमोनियम नाइट्रोजन को नाइट्राइट में परिवर्तित कर देने वाले जीवाणु का नाम क्या है, तो वो है दोस्तों नाइट्रोसोमोनास। और नाइट्राइट से नाइट्रेट में कर देने वाले जीवाणु का नाम क्या है, नाइट्रोबैक्टर। आपसे यहां से पूछा है कि अमोनियम नाइट्रोजन से नाइट्राइट में परिवर्तित कर देने वाले जीवाणु का नाम क्या है, तो दोस्तों यहां पर आपका जो सही आंसर होगा वो दोस्तों होगा नाइट्रोसोमोनास। उसके बाद में दोस्तों अगला 19वें नंबर का आपका क्वेश्चन है कि डाई एमाइड ऑफ कार्बोनिक अम्ल का पहला जल अपघटित उत्पाद कौन सा है। तो सबसे पहले दोस्तों ये आपको ये पता होना चाहिए कि डाई एमाइड ऑफ कार्बोनिक अम्ल किस उर्वरक का रासायनिक नाम है। तो दोस्तों ध्यान रखना, यूरिया को रासायनिक नाम डाई एमाइड ऑफ कार्बोनिक अम्ल कहा जाता है। आपको पता है इसका सूत्र क्या है, N H two C O N H two. इसको डाई एमाइड ऑफ कार्बोनिक अम्ल के नाम से भी जाना जाता है। जब आपको पता है यूरिया को जैसे ही आप खेत में डालते हो, ये एक आर्द्रता ग्राही उर्वरक है और आप इसको जैसे ही खेत में डालेंगे तो ये नमी को ग्रहण करके और वहां पर यूरिएज एंजाइम सक्रिय हो जाएगा और यूरिएज एंजाइम इसको सबसे पहले जल अपघटित उत्पाद अमोनियम कार्बोनेट में क्या कर देता है, तोड़ने का काम करता है। <coughs> सॉरी दोस्तों आपसे पूछा जाए कि यूरिया का या डाई एमाइड ऑफ कार्बोनिक अम्ल का पहला जल अपघटित उत्पाद क्या होता है, तो अमोनियम कार्बोनेट होता है। इसको तोड़ने का काम कौन करता है, तो यूरिएज एंजाइम करता है। यहां पर जो सही आंसर होगा वो दोस्तों होगा आपका अमोनियम कार्बोनेट। उसके बाद में दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि पोटेशियम सल्फेट, जिसको अपन के टू एस ओ फोर या S O P sulphate of potash के नाम से भी जाना जाता है, और इसमें पूछी गई है कि स-, आ, पोटास और सल्फर की क्रम से मात्रा कितनी होती है। मैंने आपको पहले भी बताया, इसमें पोटास की मात्रा लगभग 48 से 52% और आपकी सल्फर की मात्रा लगभग आपकी 17.5 से 18% होती है। यहां पर अपन देखेंगे कि 50% यहां पर क्या है, पोटास है, और आपकी 17.5% इसमें क्या है, सल्फर है। तो आपका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा बी, 50 एवं सत्तर, सत्रह पॉइंट पांच इसका सही आंसर होगा। उसके बाद में दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि सबसे ज्यादा आर्द्रता ग्राही, या इसको अपन बोल सकते हैं विस्फोटक या नमी को ग्रहण करने वाला जो उर्वरक है वो कौन सा है? तो दोस्तों आपको मैं बात, बात बता देता हूं कि सबसे ज्यादा यहां पर आर्द्रता ग्राही अगर कोई उर्वरक है तो वो है दोस्तों अमोनियम नाइट्रेट। ये सबसे ज्यादा आपका आर्द्रता ग्राही उर्वरक है। अगर अपन बात करेंगे इसके बाद में, तो इसके बाद में जो है आपका आर्द्रता ग्राही वो है दोस्तों कौन सा? <clears throat> यूरिया। तो सबसे ज्यादा आर्द्रता ग्राही इनकी बात करेंगे तो यहां पर दोस्तों आपका सबसे ज्यादा आर्द्रता ग्राही आपका उर्वरक कौन सा है? Ammonium nitrate. उसके बाद में दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि किसान खाद में नाइट्रेट नाइट्रोजन की प्रतिशतता कितनी होती है। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि किसान खाद किसको बोला जाता है। आपको पता है केन खाद को, जिसको अपन कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट बोलते हैं, जिसको अपन नाइट्रो चौक अपन बोलते हैं, जिसको अपन नाइट्रो लाइम के नाम से भी जाना जाता है। और इसकी अगर अपन बात करेंगे, इसके संगठन की बात करेंगे तो इसमें लगभग 25 से 26 प्रतिशत नाइट्रोजन पाई जाती है और इसमें लगभग 8.1 प्रतिशत क्या पाई जाती है, कैल्शियम पाई जाती है। लेकिन अगर नाइट्रोजन की बात करेंगे तो यहां पर नाइट्रेट नाइट्रोजन 12.5 और अमोनियम नाइट्रोजन भी कितनी 12.5 प्रतिशत पाई जाती है। यहां पर आपको थोड़ा घुमाने के लिए आपको नाइट्रेट नाइट्रोजन पूछिए तो यहां पर 25 को आंसर में नहीं जाकर आपका जो सही आंसर होगा वो दोस्तों होगा 12.5। और आपसे अगर कैल्शियम की मात्रा पूछी जाए तो यहां पर इसमें कैल्शियम की मात्रा होती है दोस्तों 8.1 प्रतिशत। उसके बाद में दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि नाइट्रेट नाइट्रोजन उर्वरकों के बारे में सही कथन कौन सा है। आप आ, नाइट्रोजन वाले उर्वरकों की बात करेंगे तो उसमें आपने अलग अलग प्रकार के आ, नाइट्रोजन वाले उर्वरक पढ़े हैं और उसमें नाइट्रेट वाले, अमोनियम वाले, नाइट्रेट एवं अमोनियम वाले और एक आपके एमाइड वाले आपने पढ़े थे। तो यहां पर नाइट्रेट वाले उर्वरकों की विशेषताओं के बारे में पूछ रहा है कि कौन सा कथन सही है। तो यहां पर दोस्तों ध्यान रखना, कौन नाइट्रेट नाइट्रोजन उर्वरकों के बारे में सही कथन कौन सा है। तो दोस्तों ध्यान रखना, इसमें बात करेंगे तो ये सही के बारे में नहीं पूछकर ये गलत कथन के बारे में यहां पर पूछा है, थोड़ा मिसप्रिंट आपका हो गया है। इधर देखो दोस्तों, इन उर्वरकों की बात करेंगे तो इनका हाथ लीचिंग के द्वारा, जिसको अपन निक्षालन बोलते हैं, विनाइट्रीकरण द्वारा होता है। बिल्कुल सही बात है, ये आपका कथन सही है। असत्य को छांटना यहां पर थोड़ा मिसप्रिंट है, असत्य कथन को आपको छांटना था। दूसरा है कि इन उर्वरकों को ऑक्सीकृत क्षेत्र में डालना ठीक रहता है, बिल्कुल सही बात है। ध्यान रखना, जितने भी नाइट्रेट वाले उर्वरक होते हैं इसको अपन ऑक्सीकृत क्षेत्र में डालेंगे। अगर इनको जलमग्न क्षेत्रों में जहां पर अपचयित क्षेत्र होता है उनमें डाल देंगे तो निक्षालन के द्वारा इनका क्या हो जाएगा, ह्रास हो जाएगा। इसलिए ध्यान रखना, नाइट्रेट नाइट्रोजन वाले उर्वरकों को ऑक्सीकृत क्षेत्र में ही डालना ठीक रहता है। उसके बाद में अगला है कि इन उर्वरकों को गहरी संस्थापन विधि द्वारा अपचयित क्षेत्र में डालना ठीक रहता है। अपचयित क्षेत्र का मतलब यहाँ पर है कि जिसमें क्या भरा हुआ है, जल भरा हुआ है, जिसको जलमग्न बोलते हैं। अगर उसमें अपन नाइट्रेट वाले उर्वरकों को डाल देंगे तो लीचिंग के द्वारा, निक्षालन के द्वारा उसका ह्रास हो जाएगा। तो ये कथन आपका क्या है, असत्य है। असत्य ही आपसे पूछा है, तो ये आपका जो सही आंसर होगा वो दोस्तों होगा सी। उसके बाद में जो लास्ट है कि अधिकतर जो है आपके नाइट्रेट वाले जो उर्वरक है वो क्षारीय प्रकृति के होते हैं। बिल्कुल जितने भी नाइट्रेट वाले उर्वरक है वो क्षारीय प्रकृति के होते हैं, और जितने भी अमोनियम उर्वरक है नाइट्रोजन वाले वो आपके अम्लीय प्रकृति के होते हैं। उसके बाद में दोस्तों चौबीसवें नंबर का क्वेश्चन है कि बुआई के समय ऊर कर उर्वरक देने को क्या कहा जाता है। तो दोस्तों जब उर्वरकों को देने की विधियाँ आपको मैंने बताई थी, तो यहाँ पर सबसे पहले टॉप ड्रेसिंग की बात करेंगे। खड़ी फसल में अगर आप उर्वरक देते हैं तो उसे टॉप ड्रेसिंग बोलते हैं। अगर स्टार्टर डोज की बात करेंगे कि नर्सरी आप बनाते हैं, आप सब्जियों में बनाते हैं या किसी भी फसल के आप नर्सरी बनाते हैं, तो एक अनुपात दो अनुपात एक का एनपीके का विलयन बना के आप उसको उपचारित करके जब आप बोते हैं तो उसको स्टार्टर डोज बोलते हैं। और बात करेंगे फर्टिगेशन की, तो सिंचाई के जल के साथ में क्या देना, उर्वरक देना, जो जल में विलेय उर्वरक है उनको देना फर्टिगेशन कहलाता है। और यहां पर पूछा है कि बुआई के समय पर उर्वरक देने को क्या बोलते हैं, तो उसे बोलते हैं दोस्तों बेसल डोज, बेसल खुराक के नाम से जाना जाता है। और जितने भी फास्फोरस एवं पोटाशिक उर्वरक होते हैं उसको बेसल डोज के द्वारा ही फसलों में देना सबसे उपयुक्त रहता है। उसके बाद में दोस्तों अगला क्वेश्चन है और सबसे अंतिम क्वेश्चन है कि फर्टिगेशन हेतु, मतलब सिंचाई के साथ में उर्वरक देने हेतु सिंचाई की उपयुक्त विधि कौन सी है। ध्यान रखना दोस्तों, फर्टिगेशन का मतलब है सिंचाई के साथ में उर्वरक देना, और सीधी सी बात है सिंचाई के साथ में उर्वरक देंगे तो उसके लिए सिंचाई की विधि भी आपके लिए जरूरी है। तो सिंचाई की विधि कौन सी है जिसमें फर्टिगेशन हेतु सबसे उपयुक्त रहती है, तो दोस्तों आपका जो सही आंसर होगा ड्रिप विधि, जिसको अपन बूंद बूंद सिंचाई सिंचाई विधि या फिर टपकन सिंचाई विधि, या इसको ट्रिकल इरिगेशन के नाम से जाना जाता है, या इसको सूक्ष्म इरिगेशन के नाम से, या इसको माइक्रो इरिगेशन के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों ध्यान रखना, ड्रिप सिंचाई विधि को बूंद बूंद सिंचाई विधि, टपकन सिंचाई विधि और ट्रिकल इरिगेशन, सूक्ष्म सिंचाई विधि या माइक्रो इरिगेशन के नाम से भी जाना जाता है। सर्वाधिक जल उपयोग दक्षता आपकी किस विधि की रहती है, ड्रिप की रहती है। अगर इसकी बात करेंगे तो इसमें सिंचाई के साथ में बूंद बूंद और उसमें साथ में उर्वरक भी, जो घुले उर्वरक है, विलेसी उर्वरक है, उनको ड्रिप विधि के द्वारा सबसे देना सबसे उपयुक्त रहता है। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो दोस्तों होगा ड्रिप विधि। तो दोस्तों ये जितने भी उर्वरक से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न है इनके बारे में एक एक करके अपन ने अच्छी तरीके से अपन ने सॉल्यूशन पढ़ा है। तो इसी तरह के आपकी जेट और सीयूईटी संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं उनसे संबंधित जो भी टॉपिक है उनके महत्वपूर्ण क्वेश्चन करने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और जितने भी संबंधित आपके विद्यार्थी जेट या सीयूईटी की तैयारी कर रहे हैं, ग्यारहवीं बारहवीं में agriculture की पढ़ाई कर रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल भी कोई इसका शुल्क नहीं है। आप रोजाना या एक दो दिन छोड़कर आप इसी तरह की महत्वपूर्ण वीडियो, महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.